Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के sweater, gent sweater, ladies sweater, cardigan, jacket किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको छः के मल्टीपल फंदे लेकर पाँच फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। छः के मल्टीपल देखिए, आप इसमें छः फंदे गिन लीजिए, फिर से छः, फिर से छः, फिर से छः, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके पाँच फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और सिर्फ चार सिलाइयों में बनकर कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं उनतीस फंदे, छः के मल्टीपल करके और पाँच फंदे एक्स्ट्रा। तो आप अपने प्रोजेक्ट के लिए कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर के बाद जो फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ाकर सीधी साइड से इस डिज़ाइन को शुरू कीजिए। डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। तो देखिए, पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब धागा पीछे करेंगे और पूरी सिलाई को सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। लास्ट का जो स्टिच है उसे मैं उल्टा ही बुनती हूँ। अगर आप इसको स्लिप करना चाहें तो सीधा बुन सकते हैं। तो धागा पीछे कीजिए और ये देखिए सीधा बुनते हुए इस सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। ये डिज़ाइन जितना देखने में सुंदर है उससे ज़्यादा बुनने में आसान है। जिसे सिर्फ सीधा उल्टा बुनना आता है वह भी इस डिज़ाइन को आसानी से बुन सकती हैं। तो देखिए, धागा पीछे कीजिए और सीधा बुनते हुए इसकी पहली सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए, पहली सिलाई को सीधा सीधा बुनकर कंप्लीट कर लिया है और स्टिच को मैंने उल्टा बुना है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। दूसरी सिलाई इसकी पूरी उल्टी बनेगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनते हुए आप इसकी दूसरी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। इस डिज़ाइन को बुनने के लिए सिलाई आप अपनी ऊन के अनुसार ले लीजिएगा। मैंने यहाँ पर तीन तार वाली यानी तीन प्लाई वाली ऊन यूज की है, तो नौ नंबर की सिलाई ली है। अगर आपकी ऊन नॉर्मल, ओसवाल, वर्धमान किसी भी कंपनी की हो जिसमें तीन तार नहीं हो, उसमें दस नंबर की सिलाई लीजिए। और अगर इस तरह से तीन तार वाली आपकी ऊन हो तो नौ नंबर की सिलाई आप अपने प्रोजेक्ट पर यूज कर सकती हैं।
तो डिज़ाइन की ये दूसरी सिलाई हमने उल्टी साइड से देखिए, उल्टा बुनते हुए कंप्लीट की है। तो आप भी इसी तरह से दूसरी सिलाई को कंप्लीट कर लीजिए। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा इसका एस टी से इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब यहाँ से हम ये वाला डिजाइन स्टार्ट करेंगे। तो तीन फंदे सीधे, देखिए एक, दो और ये तीन। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और इन तीन फंदे का एक फंदा बनाएंगे। तो पहले फंदे को छोड़ देंगे, बीच वाले को ऐसे उठाएंगे, पहले फंदे को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे और इसे पलटकर हम सबसे आगे कर देंगे। धागा अपनी तरफ रहे, इन तीन फंदे को थोड़ा सा लूज कीजिए और बैक साइड से सिलाई डालकर तीन का एक बना दीजिए। अब देखिए तीन का एक करने से दो फंदे कम होते हैं तो एक जाली से हमने यहाँ पर बना दिया। फिर लपेट कर एक जाली बनाएंगे तो एक फंदा इधर बढ़ा दिया। तो एस के बाद ये जो हमने छह फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तो धागा पीछे रहे, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और इन तीन फंदे का एक बनाएंगे। तो पहले को छोड़कर इस फंदे को ऐसे लेंगे, पहले को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे, इसे पलटकर सबसे आगे कर देंगे। धागा अपनी तरफ रहे, इन तीन फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे, धागा अपनी तरफ है और तीन का यहाँ एक फंदा हम बना देंगे। तो यहाँ दो फंदे कम हो गए, एक जाली से यहाँ बना दिया। एक तरीका तो देखिए ये है कि हम इस तरह से लपेट कर जाली बना दें। एक ये है कि धागे को अपनी तरफ कर लें और नेक्स्ट डिजाइन के तीन फंदे हम सीधे बना दें। देखिए धागा अपनी तरफ है, एक, दो और ये तीन। तो यहाँ पर एक जाली आ गई है। तो यहाँ से यहाँ तक ये छह फंदे का डिजाइन कंप्लीट हो जाता है। तो ये तीन सीधे के बाद धागा अपनी तरफ, तीन का एक करेंगे। तो पहले को छोड़ देंगे, बीच वाले को उठाएंगे, पहले को उतार कर बैक साइड की सिलाई पर करेंगे और इसे पलटकर सबसे आगे डाल देंगे। धागा अपनी तरफ रहे, तीनों फंदे को थोड़ा सा लूज करेंगे और बैक साइड से तीन का यहाँ एक फंदा हम ऐसे बना देंगे। तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया, धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। तो इधर भी जाली से फंदा बढ़ा दिया, तो ये पूरे फंदे हो गए। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन का एक करेंगे। तो पहले को छोड़ देंगे, उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। अब ये जो बीच वाला था इसे पलटकर आगे की तरफ हम ऐसे डाल देंगे।
धागा अपनी तरफ रहे और ये जो तीन फंदे हैं इनको पहले थोड़ा सा लूज कर लेंगे, फिर बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का हम यहाँ पर एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर से धागा अपनी तरफ और तीन फंदे यहाँ लास्ट के देखिए सीधे आएंगे, एक, दो और ये तीन। तो यहाँ जाली आ गई, इसके फंदे पूरे हो गए। अब ये स्टिच बच गया, इसको हम उल्टा बुन देंगे। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई उल्टी साइड से, देखिए पहला फंदा स्टिच है, इसे हम उल्टा बुनेंगे। अब धागा पीछे करेंगे और पूरी सिलाई को अब हम सीधा सीधा बुनकर कंप्लीट कर देंगे। अब ये सिलाई ऐसे ही बनानी है, धागा पीछे करेंगे और सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर देंगे। जो जाली से बने हुए फंदे हैं, चाहे हमारे नॉर्मल फंदे, सारे ही फंदे हमें सीधे बुनने हैं। और लास्ट का जो स्टिच है उसे मैं उल्टा बनाऊंगी, क्योंकि लास्ट के जो हमारा फंदा होता है स्टिच दोनों साइड पर, इसे उल्टा बुनने से इसकी जो किनारी होती है ये मुड़ती नहीं है, बिल्कुल सीधी सीधी रहती है। तो ये देख लीजिए, धागा पीछे रखना है और सिलाई को सीधा सीधा बुन देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब इन्हीं चार चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए पहली सिलाई सीधी साइड से सीधी, दूसरी सिलाई उल्टी साइड से उल्टी, तीसरी सिलाई पर स्टिच के बाद तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करके इन तीन का एक बनाना है, फिर धागा अपनी तरफ करके तीन फंदे सीधे और चौथी सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी सीधी बनेगी। तो बस इन्हीं चार चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाइए तो आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही सुंदर सा ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल को की सारी वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.